जय श्री कृष्णा। जन्माष्टमी के खास दिन पर भगवान श्री कृष्ण जी के पसंद की चीज़ों को घर लाना और मंदिर में रखना बेहद शुभ माना जाता है। कृष्ण जन्माष्टमी के दिन चांदी या पीतल की बछड़े वाली कामधेनु गाय की मूर्ति को खरीदना भी शुभ माना जाता है। ऐसा करने से कैरियर और कारोबार में तरक्की होती है। कृष्ण जी को बांसुरी और मोर पंख से बेहद लगाव होता है, इसलिए जन्माष्टमी के दिन बांसुरी और मोर पंख खरीद कर घर के मंदिर में रखना अच्छा होता है। ऐसा करने से घर से कला दूर होता है। इसके अलावा कृष्ण जन्माष्टमी के मौके पर आप घर पर लड्डू गोपाल को लाना या उनकी कोई तस्वीर घर लाना सबसे अच्छा होता है। ऐसा करने से घर में खुशखबरी का आगमन होता है। साथ ही आप जन्माष्टमी के दिन चंदन, शहद और गाय का घी भी खरीद सकते हैं, जो कृष्ण जी को बेहद पसंद होता है। जन्माष्टमी पर कृष्ण को क्या भोग लगाना चाहिए, चलिए जानते हैं। भगवान श्री कृष्ण को माखन बहुत पसंद है। ऐसे में कृष्ण जन्माष्टमी यानी कृष्ण जन्म उत्सव पर माखन, मिश्री, पंजीरी और चरणामृत का भोग लगाया जाता है। इसके अलावा कान्हा जी को धनिया पंजीरी भी बहुत प्रिय होती है, इसलिए कृष्ण जन्माष्टमी के दिन इसे ज़रूर बनाया जाता है और कृष्ण जी को भोग लगाया जाता है। जन्माष्टमी के दिन धनिया पंजीरी का प्रसाद काफ़ी अहम माना जाता है। चलिए जानते हैं कि जन्माष्टमी के दिन कौन से रंग का कपड़ा पहनना चाहिए। श्री कृष्ण जी को पीला, गुलाबी, लाल और मोर पंखी रंग बेहद प्रिय हैं, इसलिए महिलाएं पीले या सुनहरे रंग की साड़ी पूजा में पहन सकती हैं। इसके अलावा पुरुष भी पीले, सफ़ेद या नीले रंग के कपड़े जैसे कुर्ता पजामा या धोती कुर्ता पहन सकते हैं। इस रंग से श्री कृष्ण बेहद प्रसन्न होते हैं। चलिए जानते हैं कि श्री कृष्ण का असली नाम क्या है। वासुदेव का पुत्र होने के कारण उनको वासुदेव कहा जाता है, लेकिन इसके अलावा भी श्री कृष्ण को कई नामों से बुलाया जाता है, जिसमें से मोहन, गोविंद, माधव और गोपाल प्रमुख हैं। जन्माष्टमी कैसे मनाई जाती है, चलिए जानते हैं। कृष्ण जन्माष्टमी के दिन आधी रात तक उपवास रखते हैं और घर के मंदिर को सजाते हैं और इस दिन कृष्ण के बाल स्वरूप लड्डू गोपाल को नहलाकर और सजाकर पालने पर रखकर लड्डू गोपाल को झूला झुलाया जाता है। इसके बाद आधी रात को भगवान कृष्ण के जन्म के समय आरती करने के बाद प्रसाद से व्रत खोला जाता है। जन्माष्टमी में खीरा क्यों काटते हैं, चलिए जानते हैं। खीरा नाभि छेदन के नीचे आशय का प्रतीक माना जाता है। श्री कृष्ण का जन्म आधी रात को जेल में हुआ था और इसलिए janmashtami के दिन खीरा सब्जी का उपयोग करके उनके जन्म के प्रतीक के रूप में किया जाता है। लड्डू गोपाल की मूर्ति को पूरे दिन खीरे के अंदर या खीरे के पास रखा जाता है और आधी रात को खीरे को चांदी के सिक्के से काटकर लड्डू गोपाल को बाहर निकाला जाता है। जय श्री कृष्णा। कृष्ण जन्माष्टमी क्यों मनाई जाती है, चलिए जानते हैं। भाद्रपद मास की कृष्ण पक्ष की अष्टमी तिथि के दिन रोहिणी नक्षत्र में रात्रि 12 बजे भगवान श्री विष्णु के आठवें अवतार कृष्ण जी का जन्म हुआ था। इसलिए कृष्ण जन्माष्टमी को भगवान कृष्ण जन्म उत्सव के तौर पर पूरे भारतवर्ष में बड़े ही उत्साह के साथ मनाया जाता है। सब मिलके बोलिए लड्डू गोपाल की जय। हर साल कृष्ण जन्माष्टमी का त्योहार पूरे भारत में बड़ी धूमधाम से मनाया जाता है। हर कोई जन्माष्टमी के त्योहार का बड़ी बेसब्री से इंतजार करते हैं। लोग इस दिन अपने बच्चों को राधा कृष्ण बनाते हैं। आप सबको कृष्ण जन्माष्टमी की हार्दिक शुभकामनाएं। जय श्री कृष्णा। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, शेयर करना। जो मेरी वीडियो पर पहली बार आए हैं प्लीज़ वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जिन्होंने सब्सक्राइब करके रखा उनका दिल से धन्यवाद करती हूँ। श्री कृष्ण जी की कृपा सबके ऊपर बनी रहे। सब मिलके बोलिए जय श्री कृष्णा, लड्डू गोपाल की जय।